नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल nayan GK world में। आज हम देखने वाले हैं जीके के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। ये जो क्वेश्चंस है इम्पोर्टेंट होने के साथ साथ सेलेक्टेड भी है, तो इसीलिए आप वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए। वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए। नए हैं तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? बताइए क्या हो जाएगा इसका सही आंसर, कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A, doctor Bhimrao Ambedkar. Important question है, भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? बताइए कब मनाते हैं विश्व पर्यावरण दिवस, फटाफट बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 5 जून। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। तो विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाते हैं? 5 जून को। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जो जनगणना है वो कौन सी राष्ट्रीय जनगणना थी? बताइए क्या होगा इसका सही आंसर, कौन सी राष्ट्रीय जनगणना थी जो 2011 की जो जनगणना थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इंपॉर्टेंट है ये भी, 15वीं राष्ट्रीय जनगणना। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? बताइए क्या हो जाएगा इसका सही आंसर, कौन सा जलप्रपात विश्व का सबसे बड़ा जलप्रपात है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एंजल जलप्रपात। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, एग्जाम्स में आया हुआ है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, देश का पहला भूवैज्ञानिक संग्रहालय कहाँ पर बनाया गया? बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, क्या हो जाएगा इसका सही आंसर, फटाफट बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जैसलमेर। ये भी क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण किस स्थान पर हुआ? बताइए क्या होगा इसका सही आंसर, फटाफट बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option C, Kushinagar. Important question है ये भी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने लोह एवं रक्त की नीति का पालन किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, बताइए क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बलबंत ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। जितने भी क्वेश्चंस मैं यहाँ पे करा रहा हूँ सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड है, प्रीवियस ईयर में किसी न किसी एग्जाम्स में आए हुए हैं। यदि आपको इसका आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कुतुब मीनार का निर्माण किसने पूर्व कराया था? बताइए किसने पूर्ण कराया था कुतुब मीनार का निर्माण? तो इसका सही आंसर बताइए क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इल्तुतमिश ने। ठीक है, किसने पूरा बनवाया था कुतुब मीनार? इल्तुतमिश ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री तिरंगा कहाँ पर फहराते हैं? बताइए क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? इंपॉर्टेंट है, क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लाल किला। कहाँ पे फहराते प्रधानमंत्री तिरंगा? लाल किले पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पूर्व का मोती किस देश को कहा जाता है? बताइए क्या होगा इसका सही आंसर? किस देश को पूर्व का मोती कहा जाता है? फटाफट बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, श्रीलंका को। इंपॉर्टेंट है ये भी। तो किसे पूर्व का मोती कहा जाता है? श्रीलंका को। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, आसवान बांध किस नदी पर स्थित है? बताइए किस नदी पर स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नील नदी पे। ये भी हो जाता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, जब पानी उबलता है तो इसके ताप पर क्या प्रभाव पड़ता है? बताइए, साइंस का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक समान रहता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये भी, मतलब उसमें कोई प्रभाव नहीं पड़ता। अगला क्वेश्चन है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर स्थित है? बताइए, प्रीवियस ईयर आया हुआ है क्वेश्चन, कहाँ पे है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, त्रिवेंद्रम। इंपॉर्टेंट है ये भी। तो कहाँ पे है विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र? त्रिवेंद्रम में। यदि और ये किसके द्वारा स्थापित किया गया है आप कमेंट बॉक्स में बताइए। अगला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संग, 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 जो संगठन है इसका मुख्यालय कहाँ पे है? बताइए कहाँ पे है विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय? फटाफट बताइए कहाँ पे है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जेनेवा में। इंपॉर्टेंट भी है, कहाँ पे है विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय? जेनेवा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था उसमें सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन कौन सा था? बताइए कौन सा सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन था? फटाफट बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option C, East India Company के शासन का अंत। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। इसी प्रकार के क्वेश्चन क्वेश्चंस को प्राप्त करने के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहिए। धन्यवाद।